नमस्कार दोस्तों। दोस्तों हमारे हाथ में जो एक कंपोनेंट आप देख रहे हैं ये हमारा है अठहत्तर जीरो पाँच Regulator ic. काफ़ी लोगों के दिमाग में हो गया कि भाई अठहत्तर जीरो पाँच हमारा क्या काम करता है और कहाँ पे लगाया जाता है। तो दोस्तों कुछ लोगों को पता होगा, कुछ लोगों को नहीं पता है, तो इस वीडियो में बता देता हूँ कि ये जो हमारा अठहत्तर जीरो पाँच यानी seven zero sorry seven eight zero five ये जो Regulator ic होता है, ये हमारा रेगुलेटिंग के लिए काम करता है। यानी इस पे अगर हम सात वोल्ट से लेके और पैंतीस वोल्ट तक का कोई भी डीसी सप्लाई जब इसको देते हैं तो यह एक्यूरेट एकदम पाँच वोल्ट हमको आउटपुट एक एम्पियर का करंट ये देता है। तो दोस्तों इसका काम तमाम, जैसे आपका कोई ब्लूटूथ का जो पैनल है या कोई भी और भी सिस्टम आपका जो भी होगा, जैसे आपका तमाम मतलब उपकरण है जो पाँच वोल्ट से आपको उसको ऑपरेट करना होता है, तो उसकी जगह हमें अठहत्तर जीरो पाँच लगा देने से हमारा वोल्टेज एक्यूरेट हो जाता है पाँच वोल्ट और वो हमारा चलता रहता है। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि इस अठहत्तर जीरो पाँच Regulator ic से हम पाँच वोल्ट के बजाय छः वोल्ट, सात वोल्ट, आठ वोल्ट भी एक्यूरेट ले सकते हैं? अगर आपने सोचा है तो ठीक सोचा है, बिल्कुल इससे लिया जा सकता है। और आज की वीडियो में मैं इसको प्रैक्टिकल करके आपको दिखाने वाला हूँ। वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा और कहीं भी स्किप मत करिएगा, नहीं लास्ट में आप कहेंगे कि ये ऐसा तो हमारे हमारे वाले में नहीं हुआ। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले प्यारा सा कमेंट कर दीजिएगा कि ये Regulator ic हमारा किस किस को पता है कि कहाँ कहाँ यूज होता है, ठीक है। और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक एक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आइए वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो चलिए दोस्तों बताते हैं कि इस अठहत्तर जीरो पाँच Regulator ic से हम कैसे मनचाहा वोल्टेज ले सकते हैं, यानी कि इससे हम पाँच वोल्ट के अलावा छः सात जो भी हमको चाहिए वो उतना वोल्ट हम कैसे ले सकते हैं। तो यहाँ एक चीज़ मैं आपको बता दूँ, ये जो हमारा Regulator होता है इसका एक नंबर यहाँ इसका प्लस वाला होता है, ठीक है। यहाँ जो हमारा एक नंबर यह प्लस होता है, जो भी हमको वोल्टेज इसको देना होता है इनपुट इस पे देते हैं। बीच वाला जो हमारा ये ग्राउंड होता है, बीच वाला और इसका हीट सिंक ये दोनों एक होता है, ठीक है। ये आपका निगेटिव होता है और तीन नंबर से इसका जो है पाँच वोल्ट आउट होता है, ठीक है। तो आइए हम क्या करते हैं, इसको जो दोनों लेग हैं बाहरी, इसको थोड़ा थोड़ा सा इसे हम इसको फैला लेते हैं, ठीक है। देखिए इस तरह से फैला लेते हैं। अब हम एक प्लस के लिए यहाँ पे वायर जोड़ लेंगे, जहाँ हम एक नंबर पे इस पे प्लस सप्लाई लगाएंगे। तो उसके लिए मैं यहाँ एक चिमटी वाला पीस लगा लेता हूँ, चाहे सॉरी यहाँ तार वाला ही लगा लेता हूँ। तो एक छोटा सा वायर मैं काट लेता हूँ यहाँ से और काट के प्लस वाले के लिए यहाँ पे मैं एक वायर जोड़ लेता हूँ। तो यहाँ हमने एक नंबर पे प्लस सप्लाई देने के लिए वायर यहाँ पे लगा दिया, ठीक है। इसके बाद एक आउटपुट पे मैं वायर लगा देता हूँ, जिससे हमारा पाँच वोल्ट ये आउट करता है, ठीक है। तो एक हम चिमटी वाला लेंगे जिसे हमें यहाँ आपको दिखाने में थोड़ा आसानी होगा। तो इसके आउटपुट पर मैं यहाँ प्लस वाला चिमटी जोड़ देता हूँ, देखिए कुछ इस तरह से, ये हमारा आउटपुट का वायर हो गया। तो अभी दोस्तों इतना कर लेने के बाद अब आपको ले लेना है एक पोटेंशियल मीटर। ये हमने 10 किलो ओम का पोटेंशियल मीटर लिया है। आप इसकी जगह प्रीसेट भी ले सकते हैं, दोनों काम एक ही करता है, बस फ़र्क यही होता है इसको आप हाथ से इस तरह से घुमा सकते हैं और पोटें-, वो प्रीसेट लेंगे तो आपको स्क्रू ड्राइवर से उसको घुमाना पड़ेगा, ठीक है। तो एक वायर का टुकड़ा मैं और यहाँ पर ले लेता हूँ। देखिए इस तरह से इसके बीच वाले पॉइंट से आपको यहाँ पर ये वायर को जोड़ लेना है, ठीक है। ये आपका बीच वाला पॉइंट से जोड़ लेना है। इसके बाद यहाँ एक वायर हम और लेते हैं जिससे हमें इस पे माइनस सप्लाई देने के लिए, तो इसके किसी भी एक साइड में आप जोड़ लेंगे, चाहे इस साइड में जोड़े चाहे इस साइड में। तो मैं इस साइड में ही इसे माइनस वाला वायर इस तरह देखिए जोड़ लेता हूँ। और साथ ही साथ यहाँ पे एक वायर मैं और लगा लेता हूँ जो कि हमें चेक करने में, आपको दिखाने में थोड़ा सा सुविधा हो जाए। तो यहाँ मैं एक चिमटी वाला वायर ले लेता हूँ जिसमें हमारा देखिए इस तरह से इस तरह चिमटी लगा हुआ है, जैसे मैंने प्लस के लिए लगाया है ठीक उसी तरह से मैंने ये माइनस में भी चिमटी वाला ले लिया। अब इसको कहाँ जोड़ना है, देखिए जहाँ हमने यहाँ माइनस लगाया है, ठीक है, माइनस का सप्लाई देंगे, ठीक उसी पे इसको हमें यहाँ पे जोड़ लेना है। देखिए इस तरह से हमें जहाँ हमने माइनस सप्लाई देना उसी पे इसको भी इस तरह जोड़ लेना है। अब ये जो बीच वाला हमारा पॉइंट है जिसको हमने यहाँ जोड़ा है, इसे जोड़ देना इस Regulator ic के बीच वाले पॉइंट, यानी इसका जो निगेटिव वाला पॉइंट है उससे आपको इस तरह से देखिए जोड़ देना है, ठीक है। अब हम इसको सप्लाई देंगे। तो मेरे पास जो सप्लाई है वो हमारे इन्वर्टर का जो बैटरी है उसी का मैं यहाँ सप्लाई दूंगा, क्योंकि उसका लगभग तेरह वोल्ट के आसपास सप्लाई होगा। तो सबसे पहले मैं आपको वोल्टेज यहाँ चेक करा देता हूँ कितना वोल्ट हमारा ये इन्वर्टर का बैटरी करंट दे रहा है, ठीक है। तो यहाँ देख सकते हैं तेरह दशमलव पाँच तीन ये हमको ये बैटरी करंट दे रहा है। तो अभी हम क्या करते हैं, यहाँ पे अपना जो मल्टीमीटर है देखिए इस तरह से यहाँ मैं रख देता हूँ, शायद आपको यहाँ से अच्छा दिखे। और मल्टीमीटर का जो प्रॉड है अपना, हमने जो चिमटी लगाया इस तरह से, यहाँ प्लस वाले को प्लस में लगा देता हूँ और माइनस वाले को माइनस में यहाँ लगा देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे देखिए, ठीक है, माइनस में लगा दिया और मल्टीमीटर को मैं बीस वोल्ट के रेंज में सेट कर लिया हूँ। और यहाँ जो मेरा प्लस और माइनस सप्लाई है, इसको माइनस को माइनस में इस तरह से, ठीक है, इस तरह से माइनस को माइनस में हमने जोड़ दिया और जो प्लस वाला हमारा वायर है इसको प्लस के साथ हम कनेक्ट कर देंगे। ये अपने Regulator के एक नंबर पिन जो हमारा प्लस वाला है उसके साथ यहाँ पे इस तरह से कनेक्ट कर देंगे। तो अभी आप देख सकते हैं जो चूँकि हमारा जो प्रीसेट अब कहाँ घुमा था मालूम नहीं, तो यहाँ आपको सप्लाई कितना मिल रहा है, ग्यारह दशमलव जीरो तीन। अब आइए इसको हम यहाँ से control करते हैं। यहाँ से आप देखिए, आप इजीली इसे control कर सकते हैं। ये देखिए, अब आप देख सकते हैं यहाँ पे एक्यूरेट हमारा देखिए यहाँ पे चार दशमलव तीन मतलब ये मिनिमम वोल्टेज हमको ये मिल रहा है। ये एक्चुअल में है, मल्टीमीटर का थोड़ा सा प्रॉब्लम है, ये पाँच वोल्ट ही मिलना चाहिए, लेकिन यहाँ पे चार दशमलव तीन सात ये शो हो रहा है, ठीक है। तो अभी अब देखिए इसको आपको control करना है, जितना आपको मन चाहा वोल्टेज चाहिए यहाँ से आप control करिए। देखिए इस तरह से घुमाएंगे, जैसे जैसे हम तेज़ करेंगे वैसे वैसे हमारा वोल्टेज यहाँ पे देखिए बढ़ता चला जाएगा। सात दस सात वोल्ट चाहिए तो आप सात वोल्ट यहाँ से फिक्स कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ देखिए सात वोल्ट आप फिक्स कर सकते हैं, और ज़्यादा चाहिए तो आप इसे और ज़्यादा यहाँ सप्लाई ले सकते हैं। तो ये तो रहा हमारा। अब देखिए अपने मन चाहा वोल्टेज हम ले सकते हैं। अब कुछ लोगों के दिमाग में एक डाउट और होगा कि क्या इस circuit के लगाने से इसका जो आउटपुट वोल्टेज मिल रहा है उसमें एम्पियर भी है या नहीं। तो उस डाउट को दूर करने के लिए हम यहाँ पे एक देखिए इस तरह का ये बल्ब ले लेते हैं। ये हमारा फिलामेंट बल्ब है। एलईडी इसीलिए नहीं ले रहे हैं कि एलईडी से हमको पता नहीं चलेगा। तो इस दोनों पॉइंट पे मैं देखिए अब आउटपुट का जो हमारा पॉइंट है इसको टच करेंगे, लेकिन उससे पहले क्या करते हैं यहाँ पे दो वायर जोड़ लेते हैं, जिससे अब हमको यहाँ पे जोड़ने में आसानी हो जाएगी। अभी दोस्तों हमने यहाँ दो वायर नहीं बल्कि एक ही वायर यहाँ पे जोड़ लिया है, ठीक है। तो चूंकि इसमें कोई प्लस माइनस होता नहीं, जहाँ भी चाहे उसको हम लगा सकते हैं उल्टा सीधा किसी भी तरह से। तो यहाँ मैं क्या करता हूँ, इसके प्लस वाले पॉइंट में इसे भी यहाँ देखिए इस तरह से टच कर देता हूँ। देखिए इस तरह से हम यहाँ प्लस वाले पॉइंट में लगा देता हूँ। अब यहाँ बचा हमारा माइनस, तो हम इस सप्लाई थोड़ा सा कम कर लेते हैं पहले। देखिए अब यहाँ हमको जो वोल्टेज मिल रहा है वो पाँच दशमलव नौ चार, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोड इसको देते हैं, तो लोड यहाँ आउटपुट पे हमारे मल्टीमीटर जो प्राड है वहीं पे देना है। तो यहाँ देखिए लोड देते हैं इस तरह से। देखिए जब हमने इस पे लोड दिया तो हमारा बिना लोड के हमारा कितना है पाँच दशमलव नौ आठ, ठीक है। और यहाँ जब लोड दे दे रहे हैं तो पाँच दशमलव नौ एक, यानी यहाँ बहुत ज़्यादा हमें इसको इसका जो करंट ड्रॉप नहीं हो रहा है, ठीक है, बल्कि एक्यूरेट हमारा रेगुलेट कर रहा है। अब इसको हम धीरे धीरे बढ़ाते हैं थोड़ा सा। देखिए जब बढ़ाएंगे, देखिए वोल्टेज उधर बढ़ रहा है, आप देख सकते हैं यहाँ जो हमारा बल्ब है वो भी इसका जो ब्राइटनेस है वो धीरे धीरे तेज़ हो रहा है, ठीक है। अब यहाँ हमारा ग्यारह दशमलव चार एक दिखा रहा है। अब बल्ब हटा देते हैं, देखते हैं कितना ये ड्रॉप कर रहा था। देखिए लगभग एक वोल्ट के आसपास ये ड्रॉप हो रहा है, चूँकि इस बल्ब का जो एम्पियर होता है ज़्यादा होता है, ये ज़्यादा एम्पियर लेता है, ठीक है। देखिए यहाँ बारह और यहाँ साढ़े ग्यारह, तो लगभग एक वोल्ट यहाँ ड्रॉप का। अगर इसके जगह हम एलईडी लगा देते हैं तो शायद ये भी ड्रॉप आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो दोस्तों इस तरह से आप अपने अठहत्तर जीरो पाँच Regulator से मन चाहा वोल्टेज ले सकते हैं, जहां भी आप चाहें। इससे पाँच वोल्ट से ज़्यादा जो भी आपका पैंतीस वोल्ट सप्लाई दिया उससे कम आप मतलब तीस वोल्ट, बत्तीस वोल्ट, बारह वोल्ट, चौदह वोल्ट, आठ वोल्ट, सात वोल्ट मन चाहा वोल्टेज आप ले सकते हैं। वीडियो कैसा लगे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।